Hello everyone, it's me Ranjana Kaushik. So ला हमने clyden series में अभी तक, अब हम आ गए हैं ट्वेंटी नंबर चैप्टर पे। लगभग हमने आधी clyden कंप्लीट कर ली है। सिर्फ मैंने इसमें spectroscopy चैप्टर छोड़ा था एनएमआर का, वो इसलिए क्योंकि एनएमआर की मैं एक अलग से सीरीज़ बनाऊंगी। बेसिक कुछ वीडियोस तो मैंने पहले बनाए हुए हैं, but I want a detail series on NMR जिसमें मैं clyden, clyden के एनएमआर प्रॉब्लम्स को भी इंक्लूड करूँगी। सो डोंट वरी, उस चैप्टर को भी हम कवर कर लेंगे, ठीक है। तो लगभग आधे रास्ते तो हम आ गए हैं इस सीरीज़ में और आधा रास्ता भी अब हो जाएगा कंप्लीट, ठीक है। तो chapter number twenty is basically about the formation and reactions of enols and enolates. अब बेसिकली आ, ये चैप्टर इंपॉर्टेंट क्यों है मैं आपको बताती हूँ कि काफ़ी सारी ऐसी reactions होती है जिनमें बेसिकली enolate एक तरह का इंटरमीडिएट फॉर्म होता है, ठीक है। तो एज अ इन, इन, जिन रिएक्शन में इंटरमीडिएट फॉर्म होते हैं उस पर्सपेक्टिव से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, क्योंकि आपको ऐसे बहुत से वेरिएशंस देखने को मिलेंगे जहाँ पे enolate as a intermediate form होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम उन रिएक्शन को भी कंसीडर करेंगे और इन फर्दर चैप्टर्स आपको आगे भी जाके enolate वाली reactions देखने को मिलेगी, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल, और ये इस वीडियो का, इस चैप्टर का ये वीडियो फर्स्ट पार्ट होगा, part 1 है ये ओनली, बिकॉज थोड़ा लेंथी चैप्टर है और इसको मैं टू सेक्शंस में डिवाइड कर रही हूँ, ठीक है। जिसमें आज के चैप्टर, आज के वीडियो में हम सिर्फ पढ़ेंगे कि इनोलेट्स की formation कैसे होती है, ठीक है। अब देखो जो हमने पहले पढ़ा था हम वहीं से शुरू करते हैं। अभी तक देखा होगा कि लगभग चार पांच चैप्टर हमने पढ़े थे जिसमें हमने पढ़ा था कार्बोनिल के बारे में। हमने कार्बोनिल की बहुत सी रिएक्शन पढ़ी थी और बेसिकली हमने कार्बोनिल पे किसका अटैक करवाया था, एज अ न्यूक्लियोफाइल का अटैक करवाया था। कार्बोनिल को क्या मानते हुए, एक इलेक्ट्रोफाइल मानते हुए, ठीक है। इलेक्ट्रोफाइल मानते हुए हमने क्या किया था, इले-, इसको इलेक्ट्रोफिलिक मानते हुए हमने यहाँ पे इस पे न्यूक्लियोफाइल का अटैक करवाया था, ठीक है। न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reactions हमने पढ़ी थी। बट अब कुछ ऐसी reactions होती है जहाँ पे ये कार्बोनिल किस तरह से बिहेव करता है, एक इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोफिलिक प्रॉपर्टी को छोड़ के ये न्यूक्लियोफिलिक प्रॉपर्टी को शो करता है। जब ये कार्बोनिल कंपाउंड चेंज हो जाता है और शो करता है न्यूक्लियोफिलिक प्रॉपर्टी को, तब उस कंपाउंड को हम क्या बोलते हैं, enol बोलते हैं। समझ में आ रहा है बेसिकली क्या है इनोल्स। इनोल्स कार्ब, कार्बोनिल का ही एक न्यूक्लियोफिलिक, न्यूक्लियोफिलिक प्रॉपर्टी वाला फॉर्म है जहाँ पे carbonyl as a nucleophilic property को शो करता है। तो इनोल्स के स्ट्रक्चर को समझने के लिए सबसे पहले क्या किया, हम एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं, एक कंपाउंड लेते हैं।
It's a one three diketo compound और इस कंपाउंड इस कंपाउंड का हम क्या करते हैं, एनएमआर स्पेक्ट्रा देखते हैं, ठीक है। डाईमेडोन इस कंपाउंड का नाम है। तो हम इस, जब हम इसकी एनएमआर स्पेक्ट्रा को स्टडी करते हैं इन C D C L three, तो उस कंडीशन में हम क्या देखते हैं कि बेसिकली इस कंपाउंड का एनएमआर स्पेक्ट्रा क्या आना चाहिए। जब मैं एनएमआर डिटेल में पढ़ाऊंगी तो और समझा दूंगी। बेसिकली अभी देखना कि कितने टाइप के सिग्नल मिलेंगे। एक सिग्नल तो इन दो सी एच मेथिल ग्रुप्स का, एक सिग्नल इन दोनों सी एच टू ग्रुप्स का और एक इसका। तो टोटल हमें तीन सिग्नल यहाँ पे मिलने चाहिए। बट क्या होता है जब इसके एनएमआर में कि हमें जो स्पेक्ट्रा मिलता है ना, वो कैसे मिलता है कि कुछ तरह के मिक्स पीक मिलते हैं। जैसे कि मान लो एक मिल गया इन सी एच थ्री का, एक सी एच टू का, एक इसका, ये मिले। इस पर इनके साथ में क्या होता है, मिक्स तरह का स्पेक्ट्रा मिलता है। थोड़ा इसके पास में एक ऐसा लगता है आपको कि दो पीक साथ में चल रहे हैं, दो अलग अलग कंपाउंड साथ में पीक दे रहे हैं, ठीक है, एक ही कंपाउंड आप स्टडी कर रहे हो। और फिर एंड में एक ब्रॉड पीक भी दे देता है और एक शार्प पीक दे देता है। तो इससे क्या हुआ, इससे हम ये सोचने में मजबूर हुए कि इस एक कंपाउंड की प्रॉपर्टीज नॉर्मल है, तो फिर इसने इस तरह का मिक्स स्पेक्ट्रा क्यों दिया। तो इसका रीज़न यही है कि बेसिकली ये कंपाउंड इस एक ही फॉर्म में स्टेबल नहीं रहता है, ये क्या करता है, दूसरी फॉर्म में इंटर कन्वर्ट हो जाता है। और वो इंटर कन्वर्नेशन क्या किस में होता है, enol में। ये इसका क्या होता है, ट्रांसफॉर्मेशन होता है। So what is the basically enol of this compound, it will be like this. कुछ नहीं है, सिर्फ यहाँ पे क्या हो गया, एक हाइड्रोक्सी ग्रुप आ गया और साथ में डबल बॉन्ड आ गया, तो इट्स कॉल्ड अ enol. और ये जो ब्रॉड बैंड और शार्प पीक मिलते हैं वो इस OH की वजह से ही मिलते हैं, ठीक है। तो ये इस जब हमने एनएमआर को स्टडी किया तब हमें पता चला कि हाँ, कीटो और enol आपस में क्या रहते हैं, एक तरह से इक्विलिब्रियम में रहते हैं। सो, अब अगर मैं आपको आपको कहूँगी कि ये दोनों क्या रहते हैं, इक्विलिब्रियम में रहते हैं और रूम टेम्परेचर में हम इन दोनों कंपाउंड्स को सेपरेट नहीं कर सकते, ठीक है। तो अब बात हुआ कि भाई अब ये दोनों सिमिलर से लगते हैं, आपस में चेंज होते रहते हैं, तो केमिस्ट्री वालों ने क्या किया, इसको एक नाम देने का सोचा कि ये एग्जैक्ट में ये है क्या, ये आइसोमर्स है कि ये क्या है, ठीक है। तो इस इस तरह के जो इनका कम, इन दोनों कंपाउंड का जो रिलेशन मिला उसको नाम दिया टोटोमर्स। बेसिकली ये टोटोमेरिज्म शो करते हैं। अब टोटोमर्स क्या होते हैं मैं उसको बताती हूँ। जब आपके कंपाउंड में, जब आपके दो कंपाउंड्स में किसी एक कंपाउंड से, जैसे कि इस यहाँ से इस हाइड्रोजन का रिमूवल होके यहाँ पे आया डबल बॉन्ड और ये हाइड्रोजन कहाँ गया, इस ऑक्सीजन के साथ में कनेक्ट हो गया। तो बेसिकली मॉलिक्यूल में नंबर ऑफ एटम्स कम नहीं हुए, बस डिफरेंस क्या आया कि हाइड्रोजन ने अपनी पोजीशन यहाँ से छोड़ के इस ऑक्सीजन के साथ में चेंज कर दी है। तो जब कम दो कंपाउंड्स में सिर्फ एक हाइड्रोजन की पोजीशन में डिफरेंस आता है तो वो दोनों कंपाउंड आपस में क्या होते हैं, टोटोमर्स होते हैं।
ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार आपको सिर्फ है ना इतना ही पूछ लेते हैं कि ये दोनों कंपाउंड्स क्या है, आइसोमर्स है, स्टीरियो आइसोमर है, डाई डाई स्टीरियोटॉपिक है कि क्या है। अब मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ये बोलेंगे कि जब मैंने ये बोला कि इसको रूम टेम्परेचर पे अलग नहीं कर सकते इन दोनों कंपाउंड्स को, दे आर टोटोमर्स, तो इस कंडीशन में जो हमने इतनी सारी न्यूक्लियोफिलिक reactions पढ़ी कार्बोनिल के ऊपर, तो उसका क्या हो गया, वो कैसे हो सकती है जब ये जो ये तो स्टेबल ही नहीं है, ये इक्विलिब्रियम रहता है, चेंज होता रहता है। तो मैं बता देती हूँ ये इस रिएक्शन की क्या रहती है, काइनेटिक्स ऐसी रहती है कि बेसिकली ये रिएक्शन टुवार्ड्स ज़्यादा होता है आ, किस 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 साइड में, डाई कीटो की साइड में, मतलब कीटो फॉर्म ज़्यादा स्टेबल होती है। बेसिकली इक्विलिब्रियम तो होता है, बट आप यहाँ पे enol को काफ़ी कम टाइम पे ही आप कोई स्पेसिफिक कंडीशंस में ही आप इसको क्या कर सकते हो, सेपरेट कर सकते हो। मतलब इक्विलिब्रियम की मोस्ट ऑफ द पार्ट किस में रहता है, कीटो साइड में रहता है। मतलब नॉर्मल अगर आप बात करोगे तो नॉर्मल reactions किस में होगी, कीटो फॉर्म्स में ही होगी, enol फॉर्म्स में नहीं होगी। ठीक है, अब बात करते हैं कि भाई अब enol फॉर्म्स में कम होगी, तो अब हम अगर हमें बनाना है enol तो हम क्या करेंगे, किस तरह की कंडीशंस को यूज़ करेंगे कि enol की formation हो जाए। तो बेसिकली यही हमारा आज के इस वीडियो का मेन टॉपिक है कि हम इनोल्स की formation किस कंडीशन में हो सकती है उनको स्टडी करेंगे। अब देखो बहुत ध्यान से देखना, इनोलाइजेशन की हम बेसिक रिएक्शन देख रहे हैं कि ये किस तरह से होगी। तो सबसे पहले तो बात कि ये दोनों ही, ये इनोलाइजेशन कैटलाइज हो सकता है एसिड और बेस दोनों से, दोनों ही कैटलाइज की प्रेजेंस में इनोलाइजेशन अकर हो सकता है, enol फॉर्म हो सकते हैं। ठीक है, तो जब देखो एसिड की प्रेजेंस में जब इनोल्स फॉर्म होते हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है, नॉर्मली ये हमारा कीटोन है, इसने क्या किया, एसिड से रिएक्ट किया, यहाँ पे OH हुआ और उसके बाद में ये वाटर मॉलिक्यूल इसके एडजेसेंट कार्बन पे जो हाइड्रोजन है, बेसिकली enol फॉर्म्स के लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए कि आपके कीटो के एडजेसेंट कार्बन पे इस तरह का हाइड्रोजन होना चाहिए जो कैसा हो, एसिडिक हो, मतलब जो इजीली रिमूव हो सकता हो। ये जब मैंने स्टार्टिंग में आपको न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल पढ़ाया है ना, तो ये कंसेप्ट मैंने आपको बहुत अच्छे से डिटेल्स में करवाए हैं। सो वो वीडियोस देख के ही आप हाई स्टैंडर्ड पे जाए, उससे क्या होता है आपको रिएक्शन राइटिंग आ जाती है। ठीक है, तो यहाँ से क्या होगा, क्योंकि ये एसिडिक प्रोटॉन है तो it will easily remove, and यहाँ पे जैसे ही ये रिमूव होगा यहाँ पे डबल बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा जो इसके पॉजिटिव चार्ज को क्या कर देगा, एक स्टेबल कर देगा। ठीक है, तो यहाँ पे ये क्या फॉर्म हो गया, enol फॉर्म हो गया। समझ में आ रहा है, डबल बॉन्ड के, के पास में जब OH ग्रुप होता है तो उसे क्या बोलते हैं हम, enol बोलते हैं। Enol formation एसिड की प्रेजेंस में कंप्लीट हुई। यही हम अगर बेस कैटालाइज यूज करते हैं, जैसे कि मान लो मैंने ओ एच नेगेटिव यूज़ किया, तो ये ओ एच नेगेटिव क्या करेगा, इजीली ये इस हाइड्रोजन को रिमूव करवा देगा और वही प्रोसेस से यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आ गया, जो क्या करेगा, अब ये नेगेटिव चार्ज जो आपका सॉल्वेंट है वहाँ से प्रोटॉन को ऐड कर लेगा और आपका फाइनल प्रोडक्ट यहाँ पे भी क्या आया, enol. तो अब चीज़ ये आ रही है कि जब दोनों ही कंडीशंस में enol formation हो सकती है तो विच इज़ मोर प्रेफर्ड, मतलब आप किसको ज़्यादा यूज़ करोगे। सो, इसमें देखो जब हम बेस कैटालाइज यूज़ करते हैं तो जो मिड इंटरमीडिएट बनता है रिएक्शन में वो क्या है, इंटरमीडिएट नहीं सॉरी ट्रांजिशन स्टेट बेसिकली जो बन रही है वो क्या है, enolate, enolate फॉर्म हो रहा है। तो ये जो enolate ion जब formation होती है, ये enolate कैसा होता है, स्टेबल होता है। स्टेबल कैसे होता है, क्योंकि यहाँ पे रेजोनेटिक स्ट्रक्चर्स फॉर्म हो सकती है। एक तो फॉर्म हो सकता है यहाँ पे ऑक्सीजन आयन और एक यहाँ पे कार्बन आयन। तो बेसिकली दोनों ही फॉर्म इस तरह की रेजोनेटिक स्ट्रक्चर इसको मोर प्रिफर करती है बेस कैटालाइसिस को बिकॉज ऑफ दिस रेजोनेंस। अब देखो इस रेजोनेंस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कि अब देखो यहाँ पे एक बार तो क्या बन रहा है, ऑक्सीजन आयन बन रहा है, एक बार यहाँ पे कार्बन आयन बन रहा है। मतलब एक बार नेगेटिव चार्ज कहाँ है, कार्बन पे है, और एक बार नेगेटिव चार्ज कहाँ है, ऑक्सीजन पे। नाउ सी वेरी केयरफुली, अब जो मैं आपको चीज़ बता रही हूँ ना, यहाँ से ये ही मेन कंसेप्ट है, क्योंकि रिएजेंट सेम होते हैं बट प्रोडक्ट चेंज हो जाते हैं। क्यों चेंज हो जाते हैं, ये आपके कंसेप्ट बिल्डअप होना चाहिए, ठीक है। तो देखो जैसे कि हम एलाइल सिस्टम पढ़ते हैं तो बेसिकली ये जो हमारा ऑक्सीजन आयन बनता है इसकी स्ट्रक्चर भी कैसी होती है, एलाइल की जैसे ही होती है, जो आपका enolate फॉर्म हो रहा है, ठीक है। तो इस कंडीशन में अगर आप देखोगे तो ऑक्सीजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो जो इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है तो सारे इलेक्ट्रॉन्स क्या ट्राई करते हैं कि वो वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन्स को अपनी ओर बाइंड स्ट्रांगली बाउंड करता है, स्ट्रांगली अट्रैक्ट करता है। तो मैक्सिमम नेगेटिव चार्ज कहाँ पे रहना पसंद करेगा, ऑक्सीजन पे रहना पसंद करेगा, ठीक है। दूसरी कंडीशन कि क्योंकि ये जो इसकी ऑक्सीजन की एनर के जो ऑर्बिटल होते हैं इनकी एनर्जी क्या होती है compare to the allyl system थोड़ी सी डाउन चली जाती है because of the electronegativity. So अगर हम ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन देखेंगे, अगर हम ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन देखेंगे तब तो क्या होगा, न्यूक्लियोफिलिक सेंटर कार्बन होगा स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग, ठीक है। और अगर हम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे कि कहाँ पे ज़्यादा चार्ज स्टेबल रहेगा तो तब यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल न्यूक्लियोफिलिक की तरह कौन बिहेव करेगा, ऑक्सीजन एटम बिहेव करेगा। सो सो बेसिकली देखो अब यहाँ पे दो कंडीशंस बनती है। इससे क्या फॉर्म हो रहा है कि जो हमारा enolate ion फॉर्म हो रहा है उसमें हमारा आने वाला जो, क्योंकि ये कैसा है, न्यूक्लियोफिलिक सेंटर है। तो जो न्यूक्लियोफिल, न्यूक्लियोफाइल अटैक होगा वो न्यूक्लियोफाइल अटैक कहाँ पे हो सकता है? अगर हम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन से देखेंगे तो, तो कहाँ पे हो सकता है, ऑक्सीजन एटम पे हो सकता है। और अगर हम ऑर्बिटल के अकॉर्डिंग देखेंगे, ऑर्बिटल एनर्जी के अकॉर्डिंग, तो वो किस पे कर सकता है, कार्बन पे अटैक कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक तरह से कंट्रोवर्सी हो गई। अब दोनों आपस में लड़ पड़े कि दोनों ही चाहते हैं कि जो न्यूक्लियोफाइल आ रहा है वो इनके ऊपर अटैक करे, तो किस कंडीशन में कौन सा अटैक होगा। So what's the conclusion we have that oxygen is hard nucleophilic center and the carbon is soft nucleophilic center. जब मैंने आपको स्टार्टिंग चैप्टर्स करवाए थे तो मैंने आपको बताया था what are the hard nucleophiles and what are the soft nucleophiles, ठीक है। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, CSIR, GATE, IIT JAM, हर एस्पेक्ट से बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि सेम आपका स्टार्टिंग मटेरियल होते हुए भी आपका प्रोडक्ट क्या हो जाता है, डिफरेंस होता है, अलग मिलता है। क्यों मिलता है, उसका रीज़न यही है कि देखो जब मैं यहाँ पे अगर आ, मैं हार्ड न्यूक्लियोफाइल लेती हूँ, एसाइल क्लोराइड लेती हूँ, उस कंडीशन में तो क्या करेगा, न्यूक्लियोफिलिक सेंटर क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन हो जाएगा। This oxygen will attack on this carbonyl, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन, इस ऑक्सीजन पे क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज, और ये ऑक्सीजन बाद में यहाँ पे डबल बॉन्ड फॉर्म करते हुए as a chlorine minus chlorine leaving group यहाँ पे रिमूव हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आप देखो कि हमें क्या मिल रहा है, प्रोडक्ट enol एस्टर मिल रहा है। What is this, this is enol and this is ester. So हमें enol एस्टर मिला। और यही अगर मैं यहाँ पे सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल का यूज करती हूँ, मतलब कोई भी alkyl bromide normal soft nucleophile है, इसका मैं अगर यूज करती हूँ तो इस कंडीशन में क्या हो जाएगा, जो न्यूक्लियोफिलिक सेंटर है वो कौन है, इस डबल बॉन्ड वाला, ये कार्बन, यहाँ से इस कार्बन पे अटैक होगा और bromine will be remove as a leaving group. और यहाँ पे देखो अब हमें क्या मिला है, यहाँ पे नॉर्मल कीटोन मिली है हमें, क्या मिली है, कीटोन मिली है। और यहाँ पे नॉर्मल, नॉर्मली यहाँ पे एडिशन हो गया। तो देखो आपका सेम स्टार्टिंग मटेरियल था, आपने enol ही फॉर्म किया बट आपका प्रोडक्ट चेंज हो गया और दोनों कंडीशन में एक बार ऑक्सीजन से अटैक हुआ है, एक बार आपका कार्बन साइड से अटैक हुआ है। तो उसका रीज़न यही था कि अगर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन से देखोगे, अगर, अगर हार्ड आपका न्यूक्लियोफाइल यूज़ कर रहे हो तो, तो ऑक्सीजन पे अटैक होगा और सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल यूज़ कर रहे हो तो कार्बन पे अटैक होगा। Now see what are the compounds that not can form enols. Basically अभी तक हमने देखा कि जितने भी कार्बोनिल्स होते हैं वो दे कैन फॉर्म enol, पर कुछ ऐसे कार्बोनिल कंपाउंड्स हैं जो enol फॉर्म नहीं करते हैं। तो मैंने अभी आपको एक कंडीशन बताई थी कि बेसिक कंडीशन क्या है कि किसी भी कार्बोनिल के पास के एडजेसेंट कार्बन पे अगर एसिडिक प्रोटॉन है, एसिडिक प्रोटॉन है, एसिडिक हाइड्रोजन है जो इजीली रिमूव हो सकता है, तो वो ही क्या कर सकते हैं, enol की फॉर्मेशन कर सकते हैं। क्योंकि बेसिकली इनोल्स होते क्या है, टोटोमर्स ही तो होते हैं, हाइड्रोजन होगा एडजेसेंट कार्बन पे तो ही तो वो ऑक्सीजन पे आगे अटैक करेगा, है ही नहीं तो क्या करेगा, है ना। अगर आपके पास में पैसे है तो आप किसी को, आपके पास में बहुत सारा खाना है तो आप किसी को थोड़ा खाना डोनेट कर सकते हो, बट है ही नहीं तो आप क्या डोनेट करोगे। सो वही चीज़ है यहाँ पे कि अब जैसे कि देखो यहाँ पे नॉन इनोलाइज में कंपाउंड में देखो दोनों फिनाइल रिंग्स लगी हुई है। अब फिनाइल रिंग्स तो होती है स्टेबल, तो ये हाइड्रोजन तो रिमूव करेगी नहीं, तो इस कंडीशन में ये क्या होगा, इसके यहाँ पे सिर्फ कीटो फॉर्म प्रेजेंट होगी, enol फॉर्मेशन नहीं हो सकता पॉसिबल। और सेकंड चीज, जितने भी एल्डिहाइड होते हैं तो एल्डिहाइड्स में जो एल्डिहाइड का जो हाइड्रोजन होता है, नॉर्मल एल्डिहाइड, जैसे कि ये देखो ये बेंजल्डिहाइड है, तो बेंजल्डिहाइड का जो हाइड्रोजन होता है ये कभी भी enol फॉर्मेशन में यूज़ नहीं होता है। सो नॉर्मल एल्डिहाइड्स भी enol फॉर्म नहीं करते हैं, ठीक है। अब देखो और कौन enol फॉर्म करेगा, तो जितने भी कार्बोक्सिलिक एसिड की डेरिवेटिव्स थे, मतलब बेसिकली ये जो एसिड है कार्बोक्सिलिक एसिड के उसके डेरिवेटिव लाइक अ एस्टर टाइप, तो ये क्या करते हैं कि इजीली enol फॉर्मेशन कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे बेस क्यों लिया है, मैंने अभी आपको बताया कि basic base catalysis more stable है कंपेयर टू द एसिडिक, ठीक है। यहाँ से इसने क्या किया, इसके देखो एडजेसेंट कार्बन से हाइड्रोजन को किया रिमूव, ठीक है, यहाँ पे आया नेगेटिव चार्ज, एम ई ओ एच यहाँ पे हुआ, और ये क्या बन गया बेसिकली यहाँ पे डबल बॉन्ड आ गया और इस ऑक्सीजन पे नेगेटिव। अब ये फर्दर यहाँ ये क्या बना आपका enolate ion बना, enolate ion, और ये enolate ion आगे जाके क्या बना सकता है, enol फॉर्म कर सकता है। और कौन से कंपाउंड देते हैं, तो जो मोस्ट इलेक्ट्रोफिलिक कंपाउंड्स होते हैं लाइक एसिल क्लोराइड्स, वो भी आ, ये enol formation, enolate formation reaction देते हैं। क्यों देते हैं कि अभी मैंने बताया कि क्या है बेसिकली जो मोस्ट इलेक्ट्रोफिलिक, इलेक्ट्रोफिलिक कंपाउंड है तो वो क्या करेंगे, एसिल क्लोराइड, जैसे कि अगर आप देखोगे तो एसिल क्लोराइड में क्या होता है, C double bond O C L, तो यहाँ पे हाइड्रोजन भी प्रेजेंट है और ये क्लोरीन क्या करता है, वो, ये कैसा है, ला, वो यहाँ से इस यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की क्या हो जाएगी, डेफिशिएंसी हो जाएगी, तो ये एज अ इलेक्ट्रोफिलिक नेचर का कंपाउंड हो जाएगा बिकॉज ऑफ दिस क्लोरीन. तो इस कंडीशन में क्या करेगा, ये बहुत इजीली ये क्या करेगा, enolate formation की रिएक्शन को पॉसिबल करेगा। जब मैंने आपको एलिमिनेशन रिएक्शन पढ़ाई थी तो उसमें मैंने आपको एक रिएक्शन बताई थी इवन सी बी रिएक्शन। तो ये जो रिएक्शंस होती हैं बेसिकली ये एसिल क्लोराइड्स ही देते हैं, एसिल क्लोराइड ये रिएक्शन देते हैं। और इस रिएक्शन में बेसिक जो आपका इंटरमीडिएट फॉर्म होता है वो क्या होता है, इनोलेट्स फॉर्म होता है। तो हमारी जो इवन सी बी रिएक्शन थी उनमें होता क्या था कि पहले क्या होता था, डी प्रोटोनेशन होता था, पहले प्रोटोन का रिमूवल होता था एंड देन सेकंड स्टेप में लिविंग ग्रुप का रिमूवल होता था, ठीक है। एलिमिनेशन रिएक्शन का अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो उसका यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा, आप देख लेना, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पे बेस किस क्या यूज होता था, एमीन्स यूज़ होते थे, टू डिग्री या थ्री डिग्री एमीन्स को हम यहाँ पे यूज़ करते थे। कंडीशन ये होती थी कि जो भी आपका, आपका जहाँ पे, जहाँ पे जो कंपाउंड है, जहाँ से एसिडिक प्रोटॉन का रिमूवल हो रहा है, उसके पास में एक स्टेबलाइजिंग ग्रुप होना चाहिए, ठीक है, ताकि वो उस जो नेगेटिव फॉर्म, यहाँ पे प्रोटॉन रिमूव होने के बाद में जो नेगेटिव चार्ज आएगा उसको स्टेबल कर सके। इस स्टेबलाइजिटी की वजह से यहाँ पे क्या होता है, enol की फॉर्मेशन हो जाती है। सी फॉर द एग्जाम्पल, यहाँ पे मैंने क्या लिया है, ये एसिल क्लोराइड लिया, ठीक है। नॉर्मल मैंने यहाँ पे two degree three degree amine लिया, ठीक है। तो इसने क्या किया, कार्बोनिल का एडजेसेंट कार्बन पे जो हाइड्रोजन है, एसिडिक प्रोटॉन है, ये एसिडिक प्रोटॉन को क्या किया, इजीली रिमूव हो गया। ये प्रोटॉन यहाँ से रिमूव होते ही यहाँ पे क्या हुआ, इस प्रोटॉन ने डबल बॉन्ड की फॉर्मेशन की और ऑक्सीजन पे आ गया नेगेटिव चार्ज, ठीक है। तो क्या था हमारा ई वन सी बी का फर्स्ट स्टेप कि यहाँ पे पहले डी प्रोटोनेशन हो रहा है, हो रहा है, ठीक है। सेकेंड फॉर्म स्टेप में क्या हो रहा है कि ये ऑक्सीजन का नेगेटिव चार्ज ने फिर से यहाँ पे डबल बॉन्ड बनाया और क्योंकि यहाँ पे क्लोरीन लगा हुआ है एसिल क्लोराइड में, तो ये क्या हुआ, as a leaving group remove हो गया। तो हमारा प्रोडक्ट क्या मिला हमें, कीटिन। ये मैंने आपको जब एलिमिनेशन रिएक्शन बनाई थी तो मैंने करवाया था। तो बेसिकली यहाँ पे भी देखो क्या फॉर्म हुआ है ई वन सी बी रिएक्शन में, जो इंटरमीडिएट था वो क्या है, एक तरह का enolate, ठीक है। So they also show the enolate formation, ठीक है। अब देखो कुछ ऐसे भी होते हैं कंपाउंड जो वही enolate शो नहीं करते हैं, ठीक है। अब वो कौन होते हैं, वो होते हैं आपके एसिड और एसिड और एमीन्स, एसिड और एसिड और एमाइड, सॉरी एसिड और एमाइड्स दोनों ऐसे होते हैं कि दोनों के पास में क्या है, ऑक्सीजन पे भी हाइड्रोजन होता है और यहाँ पे नाइट्रोजन के पास में भी, एमाइड के पास में हाइड्रोजन होता है। ये सेम वैसी ही चीज़ है कि जैसे कि मान लो आपके पास में कोई कपड़े मांगने आया तो आप क्या करते हो, उसको अपने पुराने कपड़े पहले देते हो, है ना, नए कपड़े तो नहीं देते। तो सेम वही चीज़ है कि यहाँ पे भाई न्यूक्लियर जैसे ही आया, बेस आया, तो बेस ने क्या बोला कि भाई हमें चाहिए, क्या चाहिए, एक एसिडिक प्रोटॉन चाहिए। तो ये दोनों क्या करते हैं कि आपके अपने पुराने कपड़े यानी कि अपने जो वेस्ट हाइड्रोजन से उनको क्या करते हैं, डोनेट कर देते हैं। और इस कंडीशन में यहाँ पे ये enol फॉर्मेशन नहीं करते हैं। समझ में आ गया? बहुत ईजी है, अगर आप इनको कंसेप्चुअल समझ के या फिर इनको इमेजिनेशन से कर, समझोगे ना तो आपको कभी भूलोगे ही नहीं ये चीज़ें, ठीक है। तो अभी तो हमने बात की दो ऐसे कंपाउंड्स की जो क्या करते हैं, enolate फॉर्म नहीं करते, मतलब जो बहुत कंजूस होते हैं, जो अपने कपड़े पुराने वाले ही डोनेट करेंगे, ठीक है। अब कुछ ऐसे भी होते हैं जो कार्बोनिल की तरह ही, कार्बोनिल जैसे फेमस हो गया कि भाई कार्बोनिल टोटोमेरिज्म शो करता है और फॉर्म करता है इनोल्स, ठीक है। तो वैसे ही आ, कुछ ऐसे कंपाउंड्स है जो क्या करते हैं, आपस में टोटोमेरिज्म शो करते हैं, ठीक है। और वो भी क्या करते हैं, वो enol, enol फॉर्मेशन करते हैं। तो ये इस तरह के enol फॉर्मेशन वाले जो कंपाउंड है उसमें क्या है बेसिकली आपका imine and enamines. So this is the enamine and this is imine. ये दोनों आपस में कैसे हैं, इनमें भी सिर्फ एक हाइड्रोजन का डिफरेंस है और ये एक दूसरे में, एक दूसरे के टोटोमर्स शो करते हैं। जो इमीन FORMATION की रिएक्शन है मैंने आपको पहले भी करवा चुकी हूँ। जब कार्बोनिल पे हमने P H N H two की रिएक्शन करवाई तो ये क्या करेगा, यहाँ पे कार्बोनिल के कार्बन पे अटैक करेगा, यहाँ पे गया नेगेटिव चार्ज और यहाँ पे इस पे नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज आ गया, ऑक्सीजन पे आया नेगेटिव चार्ज। ठीक है, रिएक्शन कैसे चल रही है, इक्विलिब्रियम में चल रही है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ से ये हाइड्रोजन रिमूव होके कहाँ गया, इस ऑक्सीजन पे गया, ओ एच फॉर्म हो गया, यहाँ पे एन एच हुआ। ठीक है, फर्दर अभी नाइट्रोजन के पास में जो लोन पेयर्स है वो क्या, अगर आप अब, अब हम फिर से एसिडिक सॉल्यूशन लेते हैं तो क्या करेगा, ये यहाँ पे ओ एच टू FORMATION हो जाएगा और ये नाइट्रोजन के लोन पेयर्स क्या करेंगे, इस ओ एच टू को रिमूव करके यहाँ पे डबल बॉन्ड की FORMATION करके क्या बना देंगे, इनामिन बना देंगे। और इनामिन्स क्या करते हैं, अपने पॉजिटिव चार्ज को स्टेबलाइज करने के लिए या रिमूव करने के लिए इमीन के साथ में टोटोमर बना देते हैं। सो, ये भी क्या कर सकते हैं, अब देखो जो टोटोमर्स बनाएंगे वो ही क्या बनाएंगे, इनो, वो आगे इनोलेट्स बना सकते हैं। सो बेसिकली जो इनामिन, जो इमीन है, इमीन क्या करता है, इमीन आपका एजा enolate फॉर्म करता है। क्या, कैसा enolate फॉर्म करता है, एजा enolate. एजा क्यों, क्योंकि इसमें इस टाइप के enolate में क्या प्रेजेंट होता है, नाइट्रोजन ग्रुप प्रेजेंट होता है, इसलिए यहाँ पे अब इसके देखो यहाँ पे जैसे कि एडजेसेंट कार्बन पे हमने देखा जो हाइड्रोजन है, अब मैं कोई बेस लाऊंगी तो ये हाइड्रोजन यहाँ से क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड और ये डबल बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन कहाँ चले जाएंगे, नाइट्रोजन पे। सो, जो अब हमारी FORMATION होगी वो कुछ इस तरह की होगी, N P H negative this, ठीक है। So this is basically aza enolate. अब हमने FORMATION तो पढ़ ली, enols कौन फॉर्म करेंगे कौन नहीं करेंगे। अब बात करते हैं stability की। मतलब stability की बात करनी ज़रूरी क्यों है बेसिकली, क्योंकि अगर enols की stability को डिस्क्राइब नहीं करेंगे तो हम कैसे reactions पढ़ेंगे जिनमें enols as a intermediate form होंगे, ठीक है। क्योंकि, uh, more of the step, uh, kinetics तो किसकी तरफ रहती है, कार्बोनिल की तरफ से। सो, जब स्पेसिफिक कंडीशन में हमने enols फॉर्म कर लिए तो वो एक रिएक्शन में कितने स्टेबल होंगे और किस रीजन से स्टेबल होंगे वो पढ़ना जरूरी है, ठीक है। So first is kinetically stable. Kinetic stable enols कब फॉर्म होते हैं कि जब आपका enol कैसा हो, कुछ बहुत ज़्यादा ऐसी कंडीशन में हो कि ये बहुत ज़्यादा स्टेरिकली हिंडर्ड हो, मतलब यहाँ पे स्टेरिक फैक्टर हो। स्टेरिक फैक्टर का मीनिंग क्या है कि लार्ज ग्रुप्स होंगे तो इस कंडीशन में यहाँ पे क्या होगा, इसका टोटोमर फॉर्म नहीं हो सकता, क्योंकि टोटोमर फॉर्म होने के लिए यहाँ से हाइड्रोजन को रिमूव होके कार्बन पे जाके अटैक ऐड होना पड़ेगा, उसके लिए इसको यहाँ पे जगह नहीं मिलती। सो, या तो आप हाई टेम्परेचर यूज़ कर लो enol formation के लिए, तब वो इनोल्स क्या होंगे, स्टेबल हो जाएंगे, या फिर आप ऐसे enol फॉर्म करो जो ज़्यादा ही स्टेरिकली हिंडर्ड हो, तो वो क्या होंगे, स्टेबल होंगे, ठीक है। तो ये ये इनकी स्टेबिलिटी जो स्टेरिक हिंडरनेस की वजह से जो स्टेबिलिटी होती है वो काइनेटिक स्टेबिलिटी होती है। थर्मोडायनेमिक स्टेबिलिटी के लिए देखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब भी आपके वन वन थ्री डाइकीटोन जो ग्रुप्स होते हैं, डाइकीटोन कंपाउंड्स होते हैं, जो मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में बताया था, वो क्या करते हैं, उनके इनोल्स काफ़ी ज़्यादा स्टेबल होते हैं। स्टेबल कैसे होते हैं, क्योंकि ये इनोल्स भी आपस में रेजोनेंस करते रहते हैं, मतलब रेजोनेंस नहीं कर सकते, सॉरी इंटर कन्वर्ट हो सकते हैं, बेसिकली डीलोकलाइजेशन आप इसको कह नहीं सकते। जो हमारी डाइकीटो फॉर्म थी उससे मैंने आपको enol formation तो बता दिया कि इसका टोटोमर था। अब ये enol formation देखो, जब यहाँ पे इस कार्बन पर जब OH फॉर्म होता है तो ये ये क्या कर सकता है, चेंज हो सकता है इस, इस साइड पे, कि इस साइड पे OH आ गया। अब आप बात करोगे कि भाई दोनों तो सेम ही है, पर दोनों सेम नहीं है। क्यों नहीं है कि अगर आप इन कार्बन्स को नाम दे दो, इसके एडजेसेंट कार्बन को ए और बी, तो आप देखोगे कि जब ए था तो ए के पास में डबल बॉन्ड ओ, ओ था और बी के पास में OH था, बट चेंज होके अब ए के पास में OH आ गया और बी के पास में कीटो ग्रुप आ गया। तो बेसिकली यहाँ पे टोटोमेरिज्म में भी क्या होता है, इंटरकन्वर्जन होता रहता है, जिसे आप डीलोकलाइजेशन नहीं कह सकते। और ये क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन का हाइड्रोजन एक जगह से टूट के फिर दूसरे एटम पे ऐड हो रहा है। सेक, तो ये तो फैक्टर हुआ डाइकीटोन्स का कि भाई डाइकीटोन्स में टोटोमेरिज्म हो सकता है। दूसरी चीज़ है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। कुछ ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जिनमें क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग के थ्रू भी enol स्टेबल हो जाते हैं। जैसे देखो यहाँ पे भी मैंने एक डाइकीटोन ही लिया है, ठीक है। डाइकीटोन पे जब मैंने enol formation की तो यहाँ से ये enol हुआ, ये enol क्या करेगा, वही वन थ्री डाइकीटोन है, वन थ्री डाइकीटोन से ये यहाँ पे चेंज हो गया, इस इस पोजीशन पे इंटर कन्वर्ट हो गया। बट इस वन थ्री डाइकीटोन की पोजीशन कुछ इस तरह से है कि दोनों दोनों ऑक्सीजन के बीच में एक हाइड्रोजन इजीली क्या कर लेता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर लेता है। मतलब टोटोमर से भी बेस्ट, ये तो उससे भी अच्छा चला गया। इसने ये बार बार एक बार इधर आ रहा था, एक बार उधर जा रहा था, इससे अच्छा इसने क्या किया कि दोनों के बीच में प्रेजेंट हो गया और दोनों के हाथ पकड़ लिए, ठीक है। तो स्टेबिलिटी को और भी ज़्यादा बढ़ा दिया, टोटोमर से भी ज़्यादा अच्छी formation इसने हाइड्रोजन बॉन्डिंग की कर ली। अब लास्ट हम बात करते हैं इनोलाइजेशन का यूज़ क्या होता है। तो यूज़ की अगर बात करेंगे तो ये कॉन्जुगेटेड कंपाउंड फॉर्म कर देते हैं, जो अनकॉन्जुगेटेड होते हैं उनको कॉन्जुगेटेड में चेंज कर सकते हैं। कैसे कि मान लो कि ये मेरा कीटो कंपाउंड, कीटो ग्रुप है जिसमें डबल बॉन्ड कहाँ है, थोड़ा दूर है, मतलब यहाँ पे क्या है, कॉन्जुगेशन नहीं है, पर एसिडिक प्रोटॉन प्रेजेंट है। कैसा प्रोटॉन? एसिडिक प्रोटॉन प्रेजेंट है, तो ये क्या करेगा, बेस के साथ में रिमूव हो जाएगा और किसकी फॉर्म कर देगा, enol फॉर्म कर देगा। नाउ व्हेन जब ये ऑक्सीजन का नेगेटिव चार्ज वापस आएगा तो इस enol के थ्रू, इस enol के थ्रू क्या हो जाएगा, रेजोनेटिक स्ट्रक्चर आगे बढ़ जाएगी, ठीक है। ये अब यहाँ इसके, ये ऑक्सीजन जब इसके साथ में रेजोनेट करेगा तो ये क्या करेगा, एडजेसेंट डबल बॉन्ड के साथ में डीलोकलाइज हो जाएगा। तो इससे जो आपके अनकॉन्जुगेटेड कंपाउंड्स थे वो किसमें कन्वर्ट हो गए, कॉन्जुगेटेड कंपाउंड्स में कन्वर्ट हो गए। तो ये काफ़ी यूजफुल मैकेनिज्म है जब आपको, आपको कॉन्जुगेटेड कंपाउंड्स की फॉर्मेशन करनी है। दूसरा, रेसिमाइजेशन में इसका बहुत अच्छा यूज़ होता है। मतलब जब हम स्टीरियो केमिस्ट्री में पढ़ी थी तो हमने कहा था कि रेसिमिक मिक्सचर क्या होता है, जिसमें आपको आर और एस दोनों का मिक्सचर मिलता है, ठीक है। सो बेसिकली जब हम इनो, जैसे कि मान लो ये मेरा वन थ्री डाई कीटोन है जिसमें, जिसमें क्या है, जो क्या है, एक कायरल है, सॉरी जो कायरल है, ठीक है, ये कायरल है। अब यहाँ पे एक बार आर का है अबोव द प्लेन है, हाइड्रोजन का है बिलो द प्लेन है। इसी टाइप से ये है जिसमें आर का है बिलो द प्लेन है, हाइड्रोजन अबोव द प्लेन है। बट जब हम इनकी enolate फॉर्म करेंगे तो enolate कभी भी अबोव द प्लेन या below the plane stereo chemistry में नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है, उसमें भी कैसा, ये तो अभी हाइड्रोजन बॉन्डिंग हमने पढ़ा था ना, ये तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग से भी स्टेबल हो रहा है, तो ये दिस इज मोर स्टेबल और ये एक प्लेनर स्ट्रक्चर होती है। तो ये क्या करते हैं, जब आप इस तरह के कंपाउंड्स का इनोलाइजेशन करते हो तो आपको सॉल्यूशन में रेसिमिक सॉल्यूशन अकर होता है। आपको एक, ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ एक ही मिल गया, आर कंपाउंड मिल गया या एस कंपाउंड मिल गया, आपको दोनों का सॉल्यूशन मिलेगा। अब हम एक रिएक्शन करके इस चैप्टर को कंप्लीट करते हैं। सी, ये हमारी रिएक्शन है, आपको स्टार्टिंग दिया हुआ है प्रोडक्ट, ठीक है, और आपको दो स्टेप में रिएक्शन कंप्लीट करनी है। तो ये फर्स्ट स्टेप आपको कुछ सिमिलर सा लग रहा होगा कि एमीन से जब मैंने आपको एमाइड फॉर्मेशन बताया था तो फिर मैंने आपको यही आपको रिएक्शन बताई थी। तो इस कंडीशन में यहाँ पे क्या होगा, R double bond O O H, this is hydrogen, और यहाँ पे इस नाइट्रोजन पे क्या हो जाएगा, ये कार्बोनिल ग्रुप ऐड हो गया, ठीक है। तो ये हमारा ऐड हो गया। अब देखो हॉट एसिटिक एसिड, ये आपको सेकंड स्टेप आपके लिए अननोन होगा। हॉट एसिटिक एसिड जब हम यूज करेंगे तो बेसिकली हमने इस यहाँ पे क्या किया, एसिड यूज किया है, तो ये एसिड कैटालाइज रिएक्शन हो रही है। अब ध्यान से देखना कि यहाँ पे कीटो ग्रुप के एडजेसेंट कार्बन पे क्या है, ये हाइड्रोजन ग्रुप है, वो भी कैसा है, एसिडिक प्रोटोन है, ठीक है, एसिडिक प्रोटोन है तो ये इजीली रिमूव हो सकता है। तो जब हमने एसिड कैटालाइज enolate formation पढ़ी थी उस मैकेनिज्म के थ्रू ये हाइड्रोजन यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ, यहाँ इस हाइड्रोजन का यहाँ से रिमूवल हो जाएगा और ये हाइड्रोजन यहाँ पे डबल बॉन्ड फॉर्म करते हुए यहाँ पे इस ऑक्सीजन पे आके अटैक कर जाएगा। तो क्या हमें फॉर्मेशन मिल रही है यहाँ पे? यहाँ पे हमारे क्या फॉर्म हुआ, बेसिकली enolate formation हुई है। तो इस रिएक्शन का अगर आप प्रोडक्ट देखोगे तो आपको क्या मिला, enol मिला। तो ये कुछ इस तरह के एग्जाम्पल्स है कि जहाँ पे बेसिकली आपको सिर्फ इतना ही देखना है कि enol formation कैसे हुई, enol formation के लिए क्या कंपलसरी कंडीशंस थी और किस कैटालाइसिस के थ्रू हुई, क्यों ये स्टेबल होते हैं, किस कंडीशन में डिस्टेबल होंगे, ये सब, ठीक है। अब हम इस वीडियो को यहीं पे कंप्लीट करते हैं और नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें हम ऐसी reactions पढ़ेंगे जहाँ पे enol फॉर्म होते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आप कंटिन्यू नेक्स्ट वीडियो तक भी, नेक्स्ट वीडियो को भी पूरा देखिएगा, ठीक है। So if you like the video then please like, share and comment and subscribe my channel. Thank you for watching.